भीकनगांव जनपद के मुख्य कार्यपालन अधिकारी राकेश बाहेती ने अपने सरकारी आवास पर रविवार को फांसी लगाकर आत्महत्या की। वहीं सोमवार को पोस्टमार्टम हुआ। वहीं पुलिस विभाग को मिले सुसाइड नोट के अनुसार पुलिस ने जांच शुरू की। वहीं मंगलवार को पुलिस विभाग द्वारा जनपद पंचायत कार्यालय पहुंचे। वहीं मिले सुसाइड नोट के अनुसार दस्तावेजों की जांच की। वहीं बुधवार को भीकनगांव जनपद सी ई ओ आत्महत्या केस के मामले में अध्यक्ष प्रतिनिधि को आज किया न्यायालय में पेश। धारा तीन सौ छह में प्रकरण दर्ज कर भीकनगांव जनपद के मुख्य कार्यपालन अधिकारी बाहेती मामले में अब इस स्थिति में साफ हो गया कि पुलिस से मिल रही जानकारी के अनुसार जनपद अध्यक्ष प्रतिनिधि धन्नालाल खतवासे और उपाध्यक्ष दुलीचंद बाके का नाम सुसाइड नोट में सामने आया। खबर लिखे जाने तक दोनों ही आरोपियों को भीकनगांव न्यायालय में मेडिकल के बाद पेश किया गया। दोनों ही आरोपियों पर I P C की धारा तीन सौ छह के तहत प्रकरण दर्ज किया गया। इसी बीच जनपद सी ई ओ के परिजन के बयान पर पुलिस निष्पक्ष जांच कर रही है। भीकनगांव से पीयूष अग्रवाल की रिपोर्ट।
की बात है कि ड्यूटी पे रहते हुए जनपद पंचायत भीकनगांव के सी ई ओ जिन्होंने सुसाइड किया, दबाव में आकर किया, और मीटिंगें जो जनपद की होती हैं, कार्यों का विभाजन होता है, योजनाएं बनाई जाती है, उसमें पूरी तरह से नियम विरुद्ध भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारियों के द्वारा उनके ऊपर दबाव बनाया गया। दबाव बनाने के बाद उन्होंने बाकायदा उनके कर्मचारी अधिकारियों के सामने जिक्र किया कि ये हमारे पे दबाव बना रहे हैं। दबाव बनाना मतलब नियम के विरुद्ध काम कराना, और नियम के विरुद्ध काम वो नहीं किया उन्होंने, क्योंकि वो सज्जन और नियम के अनुसार चलने वाले ईमानदार अधिकारी थे, और इसी कारण से दबाव में आके उन्होंने सुसाइड किया। ये उनकी इस तरह की हरकत जो भारतीय जनता पार्टी के हर तरह से करते हैं, जिले में क्या पूरे मध्यप्रदेश में ये दबाव की राजनीति कर रहे हैं, वो नहीं चलना चाहिए। और इसी के विरोध में हमने ज्ञापन दिया, मांग करी है कि तुरंत उनको गिरफ्तार करें, कार्रवाई करें और पद से पृथक भी किया जाए ताकि ये कार्रवाई प्रभावित नहीं हो, और सुसाइड नोट में उन्होंने जिसका नाम जिक्र किया वो भी खुलासा हो।
दिग्विजय सिंह के ट्वीट के बाद में गिरफ्तारी की गई है, तो इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
बिल्कुल, दिग्विजय सिंह जी हमारे सम्मानीय आदरणीय वरिष्ठ नेता हैं और पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं। वो तुरंत संज्ञान में कोई सी भी घटना को लेते हैं। उन्होंने जो कहा है वो सही कहा है।
मैडम, मीडिया का दो दिनों से चर्चा करना चाह रही थी जिला कांग्रेस कमेटी से, मगर कोई भी व्यक्ति सामने आके कोई जवाब नहीं दे पा रहा था और दिग्विजय सिंह के ट्वीट के बाद में आज आके ज्ञापन दिया गया।
नहीं, आप लोगों ने जहाँ तक मुझे ख्याल है संपर्क किया था। मेरा ग्रामीण क्षेत्र में दौरा था और मेरे एरिया में कई जगह नेटवर्क नहीं मिलता, इसलिए आप लोगों से चर्चा नहीं हो पाई, उधर नेटवर्क नहीं था इसलिए मैं भी फोन नहीं लगा पाई थी, इसलिए
आज हम खुद ही सामने आ गए ना आपके, हमने निमंत्रण दिया है।
मैडम इतना बड़ा मा...
आज सबके सामने आके बोला है।
मैडम इतना बड़ा
आज इतना बड़ा मामला है, जिले में छह कांग्रेस के विधायक है और यहाँ ज्ञापन देने के लिए एक भी विधायक यहाँ पे आपके साथ मौजूद नहीं है।
नहीं, जिला कांग्रेस कमेटी पूरी है, हमारे शहर अध्यक्ष हैं, ग्रामीण अध्यक्ष हैं, भीकनगांव झिरनिया की पूरी
क्या क्या कहीं ना कहीं।
नहीं, विधायक नहीं नजर आए।
टीम आई है और लोकसभा के प्रत्याशी डॉक्टर साहब भी यहाँ पे उपस्थित हैं। हम सब ने मिलके और हमारे सारे विधायकों से मेरी सुबह चर्चा हुई है, माननीय कमलनाथ जी से चर्चा हुई है, उनके निर्देशों पे ये किया जा रहा है।
ठीक, thank you ma'am.
ये जो सी ओ जनपद पंचायत bhikangaon का मैटर था आत्महत्या का, तो उसमें पुलिस के द्वारा जांच की गई। जांच में जो तथ्य आए उनके आधार पर जो मौके पे घटनास्थल से हम लोग हमें जो सुसाइड नोट प्राप्त हुआ था उसमें जो तथ्य आए थे एवं जो उनके सहकर्मी एवं परिजनों ने अपने कथनों में जो बताया उसके आधार पर हम लोगों ने प्रथम दृष्टया अपराध पाया जाने से धारा तीन सौ छह चौंतीस के तहत दो व्यक्तियों पर आरोपियों पर अपराध पंजीबद्ध किया है, जिन पे ये आरोप था कि उन्होंने जो व्यक्ति जिन्होंने सुसाइड किया राजेश बाहेती जी, उनके ऊपर प्रताड़ना करने का आरोप था और इसके तहत उन पर मामला पंजीबद्ध किया गया है और इसमें दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी हो गई है और पुलिस की अभी विवेचना इसमें जारी है। इसमें जो दो आरोपी जिनकी गिरफ्तारी की गई है उसमें धन्नालाल कतवासे और एक दुलीचंद बाके हैं। इनकी कल रात में पंजीबद्ध करने के उपरांत इनको रात में पंजीबद्ध हुआ था और आज सुबह इनकी जो है विधिवत गिरफ्तारी हुई है और जो आरोप आए हैं उनके आधार पर इनका ये पूरा घटनाक्रम हुआ है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।